प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस खबरे सबसे पहले सालों से छुपाया था अभिनेत्री काजोल ने ये राज खुलासा हुआ तो रह गए सभी हैरान काजोल भारतिये फिल्म सिनिमा की जानी मानी अदाकारा है काजोल का नाम इंडस्ट्री की बेर तरीने क्ट्रे से इसमें शुमार होता है उनके खाते में एक से बढ़कर एक सुपर हिट फिल्मे है सिर्फा काजोल नहीं बलकि उनके पूरे परिवार का संबंध बलिवुट से है काजोल की मानता नूजा अपने जमाने की मशूर अभिनेत्री थी इसके अलावा उनकी मौसी नूतन का भी नाम बलिवुड की दिगज अभिनेत्रियों में शुमार था हाला की वे अब इस दुनिया को अलवेदा कह चुकी है बहुत कम लोगों को पता होगा की एक्टर मोहनीश बहल नूतन के बेटे हैं काजोल के पती अजेद देवगन भी एक मशूर अभिनेता हैं साथ ही उनकी कजिन रानी मखर जी भी इंडिस्ट्री की क्वीन है ये रिष्टे नाते ही बताते हैं कि काजोल का पूरा परिवार ही फिल्मी है लेकिन आज काजोल को लेकर एक ऐसी चौकाने वाली बात सामने आई है जिसने इंडिस्ट्री के साथ साथ पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया है यह बात कई सालों से काजोल सबसे छुपाते हुए आ रही थी लेकिन आज इस बात का खुलासा हो ही गया दरसल काजोल का सेलेक्शन स्वच आदत स्वच भारत के एडवोकेसी एमबेसरडर के रूप में हुआ है इतना नामी गिरामी होने के बावजूद काजोल का परिवार एक साधा जीवन व्यतीत करने में यकीन रखता है काजोल एक जमीन से जुड़ी हुई अदाकारा है उनके लिए कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं है वह घर के कामों को भी बखुबी करती हैं वह एक अच्छी मा होने के साथ साथ एक अच्छी हाउस वाइव भी है छोटी उम्र से ही काजोल को घर के कामों में हाथ बंटाना अच्छा लगता था जब वह छोटी थी तो न अक्रानी के न आने पर घर की साफ सफाई खुद ही कर दिया करती थी अपना यही गुण उन्होंने अपने बच्चों में भी डाला है शारूक के साथ काजोल की जोड़ी काफी हिट मानी जाती है दोनों के बीच एक अच्छी दोसी भी देखने को मिलती है उनकी सुपर हिट फिल्म दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे आज भी सिनेमा घरों में लगी हुई है 5 अगस्त 1974 को महराष्ट में काजोल का जन्म हुआ था 43 वर्षिये काजोल की एक छोटी बेन भी है जिनका नाम तनीशा मुखर जी है फिल्म बेखुदी से अपने करियर की शुरुआत करने वाली अभिनेत्री काजोल ने बाजीगर कुछ कुछ होता है कभी खुशी कभी कम और फना जैसी अनेकों सुपर हिट फिल्में दी काजोल अपने नाम अब तक 6 फिल्म फियर अवार्ड कर चुकी है